Hello everyone, tasty food with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं उत्कर्षा और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं वेज फ्राइड राइस की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड्स, वेज फ्राइड राइस बहुत ही टेस्टी लगती है, सभी को पसंद आती है और झटपट बन जाती है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हम एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे और जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए तब हम उसमें ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून ऑयल और इस ऑयल को भी हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। और अब हम इसमें हम डाल देते हैं बारीक कटी हुई लहसुन और साथ ही हम डाल देंगे बारीक कटी हुई अदरक। इस अदरक और लहसुन को हमें कुछ सेकंड्स के लिए बस भूनना है। और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं बारीक कटी हुई प्याज और इस प्याज को हमें वन मिनट के लिए सिर्फ भूनना है हाई फ्लेम पे। हमें बहुत ज़्यादा प्याज को ब्राउन नहीं करनी है, बस एक मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पे भून लेंगे। और अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई गाजर, बारीक कटी हुई हम डाल देंगे फ्रेंच बीन्स और साथ ही मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई स्प्रिंग ओनियन के ग्रीन्स। ग्रीन्स जो है स्प्रिंग ओनियन के जो ग्रीन्स मैं ऐड कर रही हूँ वो थोड़ी सी ऐड कर रही हूँ, बाकी के मैं बाद में ऐड करूँगी। आप अगर फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो इस स्टेज पे आप मटर भी डाल दें। इन सभी सब्जियों को हाई फ्लेम पे हम कुक करेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें सॉफ्ट नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा सब्जियों को नहीं पकानी है। सिर्फ दो मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे इसे कुक करेंगे क्योंकि सब्जियों को हमें इसमें क्रंची रखना है, सॉफ्ट नहीं करना है। तो दो मिनट हो गए हैं, हाई फ्लेम पे मैंने इसे भून लिया है सभी सब्जियों को। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं फ्रोज़न मटर, हम डाल देंगे। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप गाजर के साथ ही डाल दें। आप इस स्टेज पर यहाँ पर कैप्सिकम भी डाल सकते हैं। और इन सभी सब्जियों को हम अच्छे से दो मिनट के लिए मैंने भूना है। फिर उसके बाद मटर डाला मैंने। मटर को डालने के बाद फ्रोज़न मटर डाला था, तो फ्रोज़न मटर डालने के बाद वन मिनट के लिए मैंने उसे और भून लिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे जो कुक्ड राइस होती है वो मैंने प्लेन राइस है बिल्कुल वो डाल दिया। अब हम डाल देते हैं काली मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच, साथ में थोड़ी सी नमक। और अब हम डाल देते हैं वन टेबल स्पून विनेगर और साथ में हम डाल देते हैं टू टेबल स्पून सोया सॉस। तो सोया सॉस में भी नमक होती है, इसलिए नमक को बिल्कुल ध्यान से डालें, ध्यान में रखकर ही नमक ऐड करें। और अब हम इसे मिला देंगे, बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाएं, बस नीचे से इस तरीके से उठाएं और ऐसे पलट दें। अगर आप बहुत ज़्यादा इसे चलाएंगे तो क्या होगी, राइस जो है आपकी टूट सकती है। तो बस इस तरीके से नीचे से ऐसे उठाएं और ऐसे पलट दें, या फिर आप टॉस कर सकते हैं।
बहुत टेस्टी लगती है, आप एक बार इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब हम इसमें डाल देते हैं जो स्प्रिंग ओनियन की जो ग्रीन्स है उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसे भी हम एक बार मिला लेते हैं। बस सेम इस तरीके से नीचे से उठाएं, ऐसे पलट दें, बहुत ज़्यादा नहीं चलाएं, नहीं तो राइस टूट जाएगी। तो बस इस तरीके से पलट दें और या फिर आप इस तरीके से टॉस भी कर सकते हैं। तो ये वेज फ्राइड राइस हमारी बनकर बिल्कुल रेडी है। बस अब इसे हम गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। तो बस इसे हम सर्व कर लेते हैं और ये वेज फ्राइड राइस खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। पसंद आई हो मेरी ये रेसिपी तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और पास में जो बेल आइकन है उसे भी आप टच कर लीजिए, ऑन कर लीजिए, ताकि जो भी मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट रेसिपी में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.